ये जो कॉलिजन हुआ उसे 300-400 लोग के तो सरकारी आंकड़े हैं, हज़ारों लोग घायल हैं और अभी तक उनके मंत्री रिज़ाइन भी नहीं किए। तमाशा दिखाने के लिए वहाँ भी फोटोशॉप कराने के लिए प्रधानमंत्री पहुँच जा रहे हैं। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी के पास कोई नैतिक बल नहीं है। इतने एग्जाम्पल दे देंगे कि उनके द्वारा जो ये चीज़ें हुई हैं। हमको याद है कि एक बार नीतीश जी ने भी रिज़ाइन किया था, तो रिज़ाइन करें ना पहले, रेल मंत्री अंदर घुस घुस फोटो खिंचवा रहे हैं। तो भाजपा के सवाल का जवाब देने हम नहीं बैठे हैं। सवाल ये है कि यहाँ एक घटना घटी, उसकी जांच शुरू हो चुकी है, वो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और इसमें कोई बख्शे नहीं जाएंगे। समान विचारधारा के लोगों की बैठक है, विचारों की बैठक है। अगर वो टलती है एक सेकंड के लिए, जिसका मुझे पता नहीं है और मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा, तब भी ये मीटिंग फिर होनी है। आज नहीं होगी तो कल होगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अब जैसे खगड़िया में जो निर्माण अधीन पुल था, अगवानी पुल, वो कल ध्वस्त हो गया, जिसके बाद जो bihar की राजनीति है वो काफ़ी गर्मा गई है, जहां विपक्ष में बैठे बीजेपी लगातार सरकार पर सवाल खड़े कर रही है और कह रही है कि एक पुल और भ्रष्टाचार के नाम पर चढ़ गया। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं कांग्रेस के विधायक दल के नेता doctor Shakeel Ahmad Khan. Sir, BJP कह रही है कि एक और पुल भ्रष्टाचार के नाम पर चढ़ गया।
आपको याद है कि गुजरात में मोरबी में एक पुल गिरा था और जिसकी जांच पड़ताल नहीं हुई थी, ऐसे लोगों को दे दिया गया था जिसके पास उस काम को करने का लाइसेंस भी नहीं था और लोगों की डेथ हुई थी। भारतीय जनता पार्टी को डबल स्टैंडर्ड के बोलने के अलावा और कुछ है नहीं। यह जो पुल गिरा है इसके ऊपर एकदम से जांच हो, जो इसके कॉन्ट्रैक्टर हैं, जो इसका इंजीनियरिंग डिज़ाइन है, जो इस पुल के बनाने की प्रक्रिया में जो प्रशासनिक तंत्र हैं, सबको जांच करके ओपन किया जाए और यह लोग, जो लोग उसमें शामिल हैं, क्योंकि डिज़ाइनिंग का फॉल्ट होगा, मटेरियल का फॉल्ट, कोई ना कोई तो फॉल्ट होगा, क्योंकि bihar में सैकड़ों बड़े-बड़े पुल बने हैं और सब कायम और दायम हैं, सब पे लोग चल रहे हैं। ये तो भाग्य की बात है कि वो शुरू नहीं हुआ था, लोगों की जान नहीं गई। तो हम लोग, सब लोग, सरकार पूरी सजग है, हम जांच करके दूध का दूध पानी का पानी करेंगे और जो इस पे सज़ावार होगा उसको सज़ा देंगे। लेकिन इसके साथ मैं पूछना चाहता हूँ कि टेक्नोलॉजिकल एडवांस हिंदुस्तान हो गया है, स्ट्रक्चर बहुत मजबूत कर लिया है हम लोगों ने और ट्रेन में अब सुविधा ही सुविधा है, तो क्या हुआ? ये जो कॉलिजन हुआ उसे 300-400 लोग के तो सरकारी आंकड़े हैं, हज़ारों लोग घायल हैं और अभी तक उनके मंत्री रिज़ाइन भी नहीं किए। तमाशा दिखाने के लिए वहाँ भी फोटोशॉप कराने के लिए प्रधानमंत्री पहुँच जा रहे हैं। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी के पास कोई नैतिक बल नहीं है। इतने एग्जाम्पल दे देंगे कि उनके द्वारा जो ये चीज़ें हुई हैं। bihar में हुआ है, ये दुख का विषय है। और जब यहाँ कुछ अच्छा होता है तो उसका वहाँ से शिलान्यास हो जाता है।
केंद्र और राज्य निर्माण के काम में साझी होती है, निर्माण के काम में पैसा भी साझा लगता है, तो ये जांच का विषय है, उसको जांच किया जाएगा।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी बोल रही है कि जो अभी पथ निर्माण मंत्री है तेजस्वी यादव, उनको इस्तीफा देना चाहिए। पहले ही जब ये पुल एक बार और ध्वस्त हो चुका है तो जब मालूम था तो क्यों फिर से दोबारा इसमें काम किया गया?
किसके ज़माने में हुआ था? भारतीय जनता पार्टी तो अभी छः महीना पहले अलग हुई है ना, तो वो न कहें कि इतिहास उनका दोहराया जाए, तो इसलिए ये नहीं कहना है, वो सब इस कटघरे में खड़े हो जाएंगे। Top to bottom Bharatiya Janata party के मंत्री से लेकर के सब संतरी लोग सब इसमें शामिल हो जाएंगे। सवाल ये है कि एक पुल निर्माण होते समय गिर गया, दुर्घटना एक बड़ी दुर्घटना है कि इतना पैसा लगा, आदमी जान की क्षति नहीं हुई, माल की क्षति हुई, स्टेट का पैसा गया, हमारा पैसा गया, और दुर्घटना हो सकती थी, पुल कमज़ोर था, ये सब विषय है। तो ये सब विषय है, इसका, इसके बारे में जांच होकर के जो इसमें जिनको सज़ा देनी उनको सज़ा दी जाएगी। लेकिन भाजपा यह बोले कि हमारे, हम आने के साथ ही तो हमारे ज़माने में जो अच्छा अच्छा है तो उसका तो वहाँ से ट्वीट होता है।
तो वो भी तो ये भी मांग कर रहे हैं कि उसकी सीबीआई जांच करवाया जाए, क्योंकि कई जो पुल है patna में, bihar में बने हुए हैं, उसका भी जांच करवाया जाए, कहीं ना कहीं वो भी कहीं ना गिर जाए।
पूरा पूरा जांच करवा लिया जाए कि कब कब भाजपा शामिल थी, कौन कौन सा मंत्रालय उनके हाथ में था, सबका जांच करवा लिया जाए।
सीबीआई जांच कराने की मांग कर रहे हैं।
कौन कौन सा मंत्रालय भाजपा के हाथ में था और भाजपा के मंत्री और मंत्रालय मिलकर के कौन कौन घाल में जांच होगा तो सब आएगा ना। तो जो लोग शीशे के मकान में होते हैं वो पत्थर नहीं उठाते। तो भाजपा अपनी गलत बयानी या डबल स्टैंडर्ड की बात न कर, हालांकि वो हमेशा यही कहते रहे हैं, झूठ की पराकाष्ठा की पार्टी है और बुद्धिहीनता की पार्टी है।
तो सीबीआई जांच कराने की मांग कर रहे हैं, जैसे उड़ीसा में ट्रेन हादसे के सीबीआई जांच हो रहा था, इसमें भी सीबीआई जांच करा।
सवाल सीबीआई जांच करके इमीडिएटली, पहले तो वहाँ जितने लोगों की डेथ हुई वहाँ तो इमीडिएटली जैसे लाल बहादुर शास्त्री ने रिज़ाइन किया था, और हमको याद है कि एक बार नीतीश जी ने भी रिज़ाइन किया था, तो रिज़ाइन करें ना पहले रेल मंत्री, अंदर घुस घुस फोटो खिंचवा रहे हैं। तो भाजपा के सवाल का जवाब देने हम नहीं बैठे हैं। सवाल ये है कि यहाँ एक घटना घटी, उसकी जांच शुरू हो चुकी है, वो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और इसमें कोई बख्शे नहीं जाएंगे।
एक सवाल है, जिस तरह से आप लोगों को 12 जून को विपक्ष के बैठक होने वाला था, उसको अब एक्सटेंड कर दिया गया, डेट बढ़ा दिया गया, तो क्या लगता है कि विपक्ष सब एकजुट नहीं है इसलिए डेट कैंसिल किया गया?
यह विषय भी हमारा है। विपक्षी एकता का विषय का विषय है। इस विषय में जाहिर सी बात अभी तो हमको कन्फर्म आपके माध्यम से सुनने में आ रहा है, मीडिया में देखते हैं, मीडिया में बहुत सारे एडवांस रिपोर्ट आ जाती है मित्रों के ज़रिए, तो सवाल उसका नहीं है। सवाल ये है कि हम लोग विपक्षी एकता की मीटिंग यहाँ कर रहे हैं और एकता की जो मीटिंग है वो किस काम के लिए, मुद्दा क्या है? चाय पीने के लिए तो नहीं कर रहे हैं ना। इस देश में अधिनायकवाद को हराने के लिए पूरी स्ट्रेटजी, पूरी प्लानिंग, समान विचारधारा के लोगों की बैठक है, विचारों की बैठक है। अगर वो टलती है एक सेकंड के लिए, जिसका मुझे पता नहीं है और मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा, तब भी ये मीटिंग फिर होनी है। आज नहीं होगी तो कल होगी। लेकिन विचार के तौर पर पूरे हिंदुस्तान में साउथ से तो इन लोगों को हम लोगों ने खदेड़ ही दिया है भाजपा को, चारों राज्य में कहीं कुछ नहीं है। अब बचा इधर, जहां इन्होंने बहुत वावेला मचाया और झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, वो था ना तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, झूठ पे झूठ बोल करके लोगों को दिग्भ्रमित करके सरकार बनाई है। जो काम यहाँ सारे अलायंस ने मिल करके नीतीश जी की अगुवाई में किया है, इसी तरह का, इसी तरह की एकजुटता के साथ 2024 में जो है दिल्ली में बैठे वो कल नहीं होंगे।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी सवाल खड़ा कर रहे हैं कि एक्सचेंज क्यों हुआ? एक्सचेंज इसलिए हुआ कि जो सारा भ्रष्टाचारी हैं, जो सभी के अलग अलग महत्वाकांक्षाएं हैं, सभी को प्रधानमंत्री बनने के महत्वाकांक्षाएं थे, इसलिए ये कैंसिल।
तो कोई शेड्यूल मीटिंग नहीं हो पाती, उसके कुछ कारण हो सकते हैं, ऑर्गेनाइजर्स का कुछ कारण हो सकता है। अगर हुआ तो, तो इसमें भाजपा को पेट में दर्द काहे हो रहा है? भाजपा को जो गवर्नेंस मिला है देश के समाज के सेवा करने का, वो सेवा करने में वो फेल हो गए। उनके पास कुछ समय है एक साल का, जो वादा किया उसका पाँचों परसेंट निभा दें, वो उस काम में लगे तो ज़्यादा बेहतर होगा।
चलिए, ये थे हमारे साथ कांग्रेस के विधायक दल के नेता डॉक्टर shakeel ahmad khan। इन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया। इस तमाम खबरों को बने News4Nation के साथ। नमस्कार।